बॉलीवुड इंडस्ट्री के मशहूर प्रोड्यूसर फिरोज नाडियाडवाला की फिल्म Hera Pheri एक ऐसी फिल्म है जो दर्शकों द्वारा काफ़ी पसंद की गई थी। इस फिल्म का जलवा आज भी कायम है। मालूम हो कि यह फिल्म लोगों को आज भी उतना ही पसंद आती है जितना इस फिल्म के रिलीज होने के बाद लोगों को पसंद आई थी। हालांकि काफी लंबे समय से दर्शक फिल्म Hera Pheri के तीसरे चैप्टर का इंतजार कर रहे थे, लेकिन आपको बता दें कि अब दर्शकों का इंतजार खत्म हुआ और फिल्म Hera Pheri का तीसरा चैप्टर को कंफर्म कर दिया गया है। फिल्म Hera Pheri एक ऐसी फिल्म है जिसके कास्ट को दर्शकों द्वारा काफी प्यार मिला। इस फिल्म ने न केवल बड़े पर्दे पर अच्छा कारोबार किया, बल्कि इस फिल्म ने लोगों के दिल में अपनी एक खास जगह बनाई। वैसे तो यह फिल्म कॉमेडी फिल्म थी, लेकिन इस फिल्म को लोगों ने अपना ढेर सारा प्यार दिया। यही कारण है कि इस फिल्म को लेकर आज भी चर्चा होती रहती है। यही नहीं बल्कि सोशल मीडिया पर इस फिल्म के डायलॉग और गाने आए दिन वायरल होते रहते हैं। आपको जानकर हैरानी होगी या फिर यूं कह ले कि आपको जानकर बहुत खुशी होगी कि फिल्म Hera Pheri के तीसरे चैप्टर में पुराने कास्ट ही नजर आएंगे। जी हाँ, इस बात को खुद फिल्म के प्रोड्यूसर फिरोज नाडियाडवाला ने कंफर्म किया है। उन्होंने बॉलीवुड हंगामा को दिए एक इंटरव्यू में कहा कि आपको जल्द ही पुरानी कास्ट अक्षय जी, परेश भाई और सुनील जी के साथ Hera Pheri 3 देखने को मिलेगी। स्टोरी हमारे पास है और इस पर काम चल रहा है। ये फिल्म पहले के किरदार उनकी मासूमियत की तरह ही बनेगी। हम पुरानी अचीवमेंट को फॉर ग्रांटेड नहीं ले सकते हैं, तो कहानी, कंटेंट, स्क्रीन प्ले के मामले में हमें ज्यादा सतर्क रहना पड़ेगा। आपको बताते चले कि जब से फिल्म Hera Pheri 3 का अनाउंसमेंट हुआ है, उसके बाद से ही फिल्म Hera Pheri 3 ट्विटर पर ट्रेंड होने लगा। यही नहीं बल्कि दर्शकों ने इस फिल्म को लेकर अलग-अलग प्रतिक्रिया दी। अब यह देखना काफी दिलचस्प होगा कि क्या यह फिल्म बाकी दो फिल्मों की तरह दर्शकों के दिलों में अपनी एक खास जगह बना पाती है या नहीं। हालांकि अभी तक फिल्म की अनाउंसमेंट नहीं हुई है। बाकी के latest updates के लिए हमारे साथ बने रहें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें।